हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करती हूँ आप सभी का हिंदी की क्लास में और आज हम पढ़ेंगे उपमा अलंकार, ठीक है। तो आज इससे पिछले वीडियो में हमने आपको श्लेष अलंकार के विषय में चर्चा की थी और बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण के माध्यम से हमने आपको श्लेष अलंकार से परिचित कराया था और बहुत ही अच्छे उदाहरणों के साथ मैं आज भी प्रस्तुत हुई हूँ उपमा अलंकार के साथ। तो बिना देरी किए चलिए बढ़ते हैं हम उपमा अलंकार की ओर और उपमा अलंकार अच्छे से पढ़ते हैं। तो बात करें हम उपमा अलंकार की, तो आपको सबसे पहले बता दें कि जो उपमा अलंकार है हमारा, उपमा शब्द है, ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, उपधन मा, ठीक है। अगर इसकी बात करें तो हम ये दो शब्दों से मिलकर बना है उपधन मा, जिसमें उप का अर्थ होता है समान, जिस इसमें उप का अर्थ होता है समीप और माँ का अर्थ होता है मापना या तोलना, ठीक है, जिसका अर्थ होता है मापना या तोलना, ठीक। तो अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें तो जहां पर दो वस्तुओं या पदार्थों में भिन्नता होते हुए भी उनकी समता की जाए, ठीक है, या किसी वस्तु के वर्णन में उससे अधिक वस्तु से तुलना या समानता की जाए, वहां पर उपमा अलंकार होता है, ठीक। यह समता रूप, रंग और गुण के आधार पर की जाती है। जैसे अगर हम किसी वस्तु की तुलना तभी तो करेंगे, या तो वो उसके समान हो, या तो वो उसके समान हो, या फिर वह उससे अधिक गुण में हो, या उसके अधिक उसकी जो है उपलब्धता हो, या अधिक मात्रा में वो उससे बेहतर हो, तभी तो हम आपस में तुलना करेंगे, ठीक है। तो जैसे उदाहरण के तौर पे ये दिया है कि नीलिमा चंद्रमा के समान जैसी सुंदर है। नीलिमा किसके समान सुंदर है, किसके जैसी सुंदर है? जो नीलिमा है वो चंद्रमा जैसी सुंदर है। तो यानी कि नीलिमा की जो तुलना की गई है वो चंद्रमा के समान की गई है, ठीक है। अगर बात करें उपमा की, तो उपमा की जो है, उपमा के चार भेद पाए जाते हैं। कौन कौन से भेद होते हैं? पहला होता है उपमेय, दूसरा होता है उपमान, तीसरा होता है साधारण धर्म और चौथा होता है वाचक शब्द, ठीक है। क्या होता है? पहला उपमेय, दूसरा उपमान, तीसरा साधारण धर्म और चौथे की बात करें तो वाचक शब्द। इसके चार भेद बताए गए हैं। देखिए इन चारों को हम आपको एक, एक उदाहरण के माध्यम से बहुत ही आसान तरीके से समझा देंगे, जिससे आपको समझ में आएगा कि उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द क्या होते हैं। तो उदाहरण देखिए, उदाहरण ये है कि राधा, राधा रति के समान सुंदर है, राधा रति के समान सुंदर है, सुंदर है। तो यहाँ पे राधा की तुलना किससे की गई है? रति से की गई है। आपको बता दें जो रति है, रति है कामदेव जी की पत्नी है, इसीलिए अगर हम पर्यायवाची पढ़ते हैं तो कामदेव को हम रतिपति के नाम से भी जानते हैं। रति जो है वो कामदेव की बहुत ही सुंदर पत्नी को कहा जाता है। तो इसमें जो राधा की तुलना है वो रति के समान की गई है कि जो राधा है वो रति के समान सुंदर है। अब हम पढ़ते हैं पहले उपमान के बारे में, ठीक है। यहाँ पर भी हम नंबर डाल देते हैं, राधा में वन, ठीक है, रति में नंबर टू।
ठीक है, और सुंदर सुंदर में नंबर थ्री और नंबर फोर इसमें डालते हैं समान, ठीक है। तो उपमेय क्या होता है कि जिसकी उपमा दी जाए, अर्थात जिसका वर्णन हो रहा हो उसमें उपमेय प्रस्तुत हो रहा है, ठीक, जिसे चाँद सा सुंदर मुख या फिर उसके समान सुंदर। तो यहाँ पे किसकी तुलना की जा रही है, किसके बारे में कहा जा रहा है, राधा के बारे में वर्णन किया जा रहा है, तो यहाँ पे उपमेय कौन हो गई, राधा हो गई, ठीक है, उपमेय कौन हो गई, राधा हो गई। अब हम बात करते हैं उपमान की। वह प्रसिद्ध वस्तु या प्राणी जिससे उपमेय की तुलना की जाए उपमान कहलाता है, ठीक है, उसे अप्रस्तुत भी कहते हैं, ठीक, वो प्रस्तुत नहीं अप्रस्तुत भी कहते हैं। ऊपर के उदाहरण में चाँद उपमान है, अगर ऊपर के उदाहरण में देखें तो चाँद क्या है हमारा, उपमान है, ठीक है, उपमान है क्योंकि किसकी, नीलिमा चंद्रमा जैसी सुंदर है, ठीक है, इनको अप्रस्तुत कर दिया है कि नीलिमा की जो सुंदरता है वो चंद्रमा से कह दीजिएगा। अगर हम इस उदाहरण की बात करें, अगर जो मैंने जो आपको उदाहरण ये सामने रखा हुआ है कि राधा रति के समान सुंदर है, तो यहाँ पे रति क्या हो गई हमारी, यहाँ पे रति क्या हो गई हमारी, रति हमारी उपमान हो गई, ठीक। अब बात करिए हम साधारण धर्म की। धर्म, साधारण धर्म का मतलब है कि जो दोनों में समान हो, ठीक है, राधा रति के समान सुंदर है, सुंदरता जिसमें वर्णन किया जाए तो सुंदरता ये धर्म हो गया। उपमेय और उपमान का परस्पर गुण, उपमेय और उपमान का परस्पर गुण या विशेषता व्यक्त करने वाले साधारण धर्म कहलाते हैं। सुंदरता, इसमें सुंदरता को ही धर्म बताया गया है, तो इसमें धर्म क्या हो गया हमारा, सुंदर, इसमें सुंदरता का वर्णन किया जा रहा है दोनों के बीच में, ठीक है। अब बात करिए वाचक शब्द की, जिन शब्दों की सहायता से उपमा अलंकार की पहचान होती है, जैसे सा, सी, तुल्य, सम, जैसा, ज्यो, सरिस के समान आदि शब्द वाचक शब्द कहलाते हैं। इनमें जो क्या होता है, अब इसमें वाचक शब्द क्या है, इसमें वाचक शब्द है हमारा समान, किसके समान सुंदर है, समान, समान शब्द जो आया राधा रति के समान सुंदर है, तो इसमें सुंदर जो समान शब्द है वो हमारा वाचक शब्द है। राधा उपमेय जिसकी जिसके बारे में बताया जाए, रति शब्द उपमान जिसकी तुलना की जाए, ठीक है, जिससे जिसकी तुलना की जाए वो हमारा उपमान में आता है। साधारण धर्म के अंतर्गत हम उनके गुणों के बारे में बात करते हैं, जैसे उनका गुण क्या है, सुंदरता, तो सुंदरता उनका गुण है ना कि उनके समान सुंदर, तो जो सुंदर शब्द है ये हमारा साधारण धर्म है। बात करते हैं वाचक शब्द की, तो दोनों में जो समान है इसके समान है और वहां पे वाचक शब्द इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, वाचक शब्द के अंतर्गत और भी चीजें आती है, जैसे सा, सी, तुल्य, के समान, सरिस, सदृश, इमी, जिमी, जो, जो जैसे, ये भी आता है, ठीक है। अगर इसमें हम इमी, इसमें और ऐड कर लेते हैं, इसमें इमी आता है, इसमें जिमी आता है, इमी, जिमी, ज्यो, जैसे इत्यादि शब्दों का इसमें इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर हमारा ये हमारे वाचक शब्द कहलाते हैं, ठीक है। आइए इनको और अन्य उदाहरणों के माध्यम से विस्तृत रूप से समझते हैं। जैसे क्या है, नील गगन सा शांत हृदय हो रहा है, हृदय कैसा हो रहा है? शांत, नील गगन सा, ठीक है, नील गगन के जैसा जो हृदय है वो शांत हो रहा है। दूसरा उदाहरण देखते हैं, अगर हम अन्य उदाहरण की बात करें तो दूसरा उदाहरण हमारा क्या कह रहा है, दूसरा उदाहरण क्या कह रहा है कि मुख बाल रवि समलाल होकर ज्वाला सा बोधित हुआ, जो उनका मुख है वो रवि सम। देखिए अभी हमने वाचक शब्द पढ़े ना, उसमें शम शब्द का इस्तेमाल हुआ था, ये जो सम आया ये वाचक शब्द है ना। देखिए हमने यहाँ पे पढ़ा था ना ये वाचक शब्द, वाचक शब्द की पहचान कैसी होती है? सा, देखिए सा, सी, तुल्य, सम, जैसा, ज्यों, सरिस, सुदृश, के समान, इमी, जिमी, जो जैसे इत्यादि ऐसे शब्द आए तो वो वाचक शब्द कहलाते हैं। इसमें देखिए शम शब्द का इस्तेमाल हुआ है तो यहाँ पर कौन सा है, देखिए पहले वाले एग्जाम्पल में भी गगन सा, गगन जैसा शांत हृदय है ना, तो इसमें सा आया। मखमल के झूले पड़े हाथी सा टीला, ठीक है, हाथी सा, देखिए इसमें भी शाह शब्द का इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे भी वाचक शब्द आया है। तब तो बह, तब तो बहता समय शिलाशा जम जाएगा, शाह शब्द का इस्तेमाल हुआ है। कोटि कुलस सम वचन तुम्हारा, कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, यहाँ पे फिर से शम शब्द का इस्तेमाल हुआ है। सिंधु सा विस्तृत और अतः एक निर्वासित सा का उत्साह, फिर से शाह शब्द का इस्तेमाल हुआ है। तारा सी तरुणी तामे ठाड़ी झिलमिल होती, इसमें भी शाह शब्द का इस्तेमाल हुआ है। आरसी से अंबर में आभा सी उजियारी लागे, मोती से उजले जलकण से छाए मेरे विस्मित लोचन, लाए कौन संदेश नए घन, लाए कौन संदेश नए घन। अब देखिए लाए, लाए हैं, लाए कौन लाया संदेश लाए हैं, कौन लाए नए घन, नए घन, नए बादल जो है नए संदेश लाए, किसकी तुलना की गई है? घन की तुलना की गई है संदेश के साथ, ठीक है। और देखिए उदाहरण इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, आपको उपमेय अलंकार से संबंधित जितनी भी चीजें हैं वो हम आपको आज इस वीडियो में क्लियर कर देते हैं ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे, ठीक है। वाचक शब्द बहुत से हैं, ठीक है, जैसे और हम कहें जैसे कमल के समान सुंदर, एक उदाहरण कमल के समान सुंदर, किसके समान सुंदर? कमल के समान सुंदर, ठीक है। और जैसे इसमें उदाहरण और बहुत पूछे जाते हैं, जैसे देखिए हरिपद, हरिपद, हरिपद कोमल कमल से, हरिपद कोमल कमल से, ठीक है। हरि के पद मतलब विष्णु के पद, हरि, हरि मतलब विष्णु, हरिपद कोमल किसके समान कोमल है उनके पद? तो कहेंगे कमल के समान कोमल है। अब इसको जरा इसके व्याख्या कीजिए तो हरिपद, हरिपदों की जो है समानता किसके समान की गई है? कमल के समान की गई है। तो हमारे हरिपद का हो गए, हरिपद हो गए मैं उपमेय, इसके बारे में बात की जाए, हरिपद के विषय में बात की जा रही तो ये हमारा उपमेय हो गया, ठीक है। कोमल, कोमल शब्द आया ना, कोमल, तो कोमल हमारा क्या हो गया? कोमल तो हमारा साधारण धर्म हो गया। किस तरह से? क्योंकि कोमल है ना, किसके समान कोमल है? ये साधारण धर्म है, ये धर्म है कि ये कोमल है, तो इसका धर्म है। किसके समान कोमल है, किससे तुलना की जा रही है? कमल से तुलना की जा रही है, तो कमल से ये हमारा क्या हो गया? उपमान, ठीक है। किसकी तुलना की जा रही है? हरिपद की। किससे की जा रही है? कमल से। और किसके विषय में कहा जा रहा है? तो कोमल के विषय में। तो ये हमारा क्या हो गया? साधारण धर्म हो गया, ठीक है। और देखिए उदाहरण, और भी बहुत अच्छे अच्छे उदाहरण है, जैसे नील कमल से सुंदर नयन, नील कमल, नील कमल, नील कमल से सुंदर नयन, मतलब जो उसके नयन है वो नील कमल के समान सुंदर हैं। तो या अब देखिए नील कमल में कौन सा समास आता है? अगर समास की बात करें तो नील कमल में हमारा कर्मधारय समास आता है। नील कमल के अंतर्गत हमारा कर्मधारय समास आता है, ये कर्मधारय समास है हमारा, ठीक है। तो अब इसमें अगर बात करें तो सुंदर, सुंदर शब्द है ना, सुंदर क्या है हमारा? ये ये सुंदर क्या है? साधारण धर्म है, दोनों के बीच में वो बताया जा रहा है। तो ठीक, नील कमल से सुंदर नयन, उसके जो नयन है, जो उसके नेत्र है, वो नील कमाल, नील कमल के समान सुंदर है, ठीक है। देखिए दोस्तों उदाहरण इसके बहुत हैं उदाहरण, अगर हम इनके उदाहरणों की बात करें, विस्तृत चर्चा करें तो उदाहरणों से तो हम बहुत सारे उदाहरण बता सकते हैं। बस आप जो उदाहरण में इसमें वाचक शब्द ध्यान रखिएगा कि वाचक शब्द के अंदर अंत में जिस ये इसमें शा, शी, तुल्य, समान जैसा जो सरिस और इमी जिमी जो जैसे शब्द आते हैं वे वाचक शब्द कहलाते हैं। उपमेय की बात करें तो उपमान में जिसकी तुलना की जाए वो हमारा उपमेय कहलाता है, जिससे तुलना की जाए वो हमारा उपमान कहलाता है, ठीक है। साधारण धर्म के अंतर्गत जो तुलना की जाती है, जैसे सुंदर है, कोमल है, ठीक है, ये शब्द हमारे सुंदर आते हैं। और वाचक शब्द वो आते हैं जैसे जिसके से, किसके समान से, के समान से, सा, सी, तुल्य के समान, जैसे इसमें नील, नील कमल से सुंदर नयन, तो जिसमें से शब्द का इस्तेमाल हुआ है, जो से शब्द का इस्तेमाल हुआ है, ये हमारा वाचक शब्द है, ठीक है। देखिए उपमेय अलंकार से संबंधित जो है कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, वो भी हम आपको एक बार बता देते हैं, उसके विषय में भी जान लीजिए। देखिए कुल मिलाकर आप ये समझिए कि जो हमारा उपमेय होता है, उपमेय को एक बार और समझिए कि उपमेय जहाँ पे उपमा अलंकार होता है वहां पर क्या होता है कि एक ही वस्तु में की समता किसी दूसरे से की जाती है। ऐसे देखिए जैसे हमारे हाथ में दो पेन है, एक हाथ में ब्लू पेन ले ले और एक हाथ में ब्लैक पेन ले ले, ठीक है। तो हम ये कहें कि ये जो हमारा ब्लू पेन है, ये ये जो ब्लैक पेन के अकॉर्डिंग बड़ा अच्छा चलता है, ठीक है। ये जो हमारा नीला पेन है ये काले पेन की अपेक्षा बहुत ही सुंदर चलता है, ठीक है। लेकिन जब हमारे पास कोई पेन ही नहीं होगा, सिर्फ एक ही पेन होगा, तो हम उसकी तुलना किससे करेंगे? अर्थात मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि जब भी हम किसी की तुलना करते हैं तो आपस में दो वस्तुओं का होना अति आवश्यक होता है। अगर हमारे पास दो वस्तुएं नहीं है तो हम आपस में तुलना नहीं कर सकते। उपमा अलंकार में भी तुलना करने के लिए दो लोगों का होना अति आवश्यक होता है, ठीक है। और तुलना किसकी की जाती है? आपस में, जहाँ पे समान क्या पाए जाते हैं? धर्म पाए जाते हैं, समान गुण पाए जाते हैं, समान स्वभाव पाए जाते हैं, आकार, रंग, रूप, प्रकार, इन सब की तुलना की जाती है, वहां पर जो है उपमा अलंकार होता है, ठीक है। और इसमें केवल रंग रूप में दो व्यक्तियों अथवा दो वस्तुओं को जैसे समान रख लिया जाए, एक समान तौला जाता है उनको, ठीक है, या तो वो उसके समान हो या वो उससे अधिक, मतलब उससे उत्तम उत्तम वस्तु की हो तो भी उसकी तुलना आपस में की जाती है, ठीक है। और देखिए जरा से कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो भी जान लीजिए कि जैसे आ, किसी काव्य में उपमा के चारों अंग विद्यमान होते हैं। जो चारों अंग हमने आपको बताए हैं, ये जो चारों अंग अभी हमने आपको बताए कौन से? उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। जब ये चारों चीजें विद्यमान होती हैं तो इसे हम किसकी संज्ञा देते हैं? इसे हम पूर्वोपमा कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? पूर्णोपमा, ठीक है, इसे हम कहते हैं पूर्णोपमा कहते हैं, ठीक है। और यदि ये चारों चीजें इसमें कुछ ही अंग विद्यमान हो, चारे नहीं अंग उपलब्धता नहीं पाई जाती है, तो इसे हम लुप्तोपमा कहते हैं। अगर चारों अंग इसमें विद्यमान ना हो तो इसे हम लुप्तोपमा कहते हैं, ठीक है, लुप्तोपमा कहते हैं अगर चारों अंग विद्यमान ना हो तो, ठीक है। उपमा का उल्टा प्रतीक अलंकार होता है। अगर उपमा का अगर हम ठीक इसका उल्टा कर दें, अगर हम इसका ठीक उल्टा कर दें, ठीक है, इसका उल्टा कर दें तो जो इसका उल्टा अलंकार होता है वो हमारा कौन सा अलंकार होता है? इसका उल्टा हमारा प्रतीप अलंकार होता है, ठीक है। उपमा का उल्टा अलंकार कौन सा होता है? प्रतीप अलंकार होता है, ठीक। तो उपमा की साधारण सी परिभाषा समझिए कि जहां उपमेय में उपमान की तुलना की जाए वहां पर उपमा अलंकार कहलाता है। जहां पर उपमेय में उपमान की तुलना की जाए वहां पर उपमा अलंकार होता है, जो कि ये परिभाषा हम बचपन से लेकर आज तक किताबों में पढ़ते चले आ रहे हैं और अभी तक जो है हम उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द की जो आपस में मेल जोल है इसे नहीं समझ पाए। उम्मीद करती हूँ कि जो उदाहरण हमने आपके सामने प्रस्तुत किया था कि राधा रति के समान सुंदर है, इसके माध्यम से आप उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द को भली भांति समझ पाए होंगे और इससे संबंधित उदाहरणों को भी आपने ठीक तरह से समझा होगा। तो दोस्तों, मित्रों, हम जो है आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे और अगली वीडियो में भी हम एक नए अलंकार के साथ आपके सामने प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए आप यूं ही इसी तरह से खुश रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।